नमस्कार, मैं हूं Manvender Rawat और स्वागत करता हूं आप सभी दर्शकों का हमारे YouTube, Facebook और Instagram पर। दोस्तों, आज का जो विषय है वो बड़ा महत्वपूर्ण है। आपने थंबनेल में पढ़ा कि चार दिन बाद बुध होगा एक बार फिर से नीच और वक्री भी। चार राशियों के जीवन से हटेगा अंधेरा और ये योग चालू हो रहा है 9 अप्रैल को रात को साढ़े नौ बजे और फिर ये पूरे महीने ही रहेगा। और 25 तारीख को यानी कि अप्रैल महीने में जो बुध ग्रह हैं वो विशेष रूप से मार्गी भी हो जाएंगे, यानी कि अभी मकरी होंगे 9 अप्रैल को और फिर 25 तारीख को वापस मार्गी होंगे, पर रहेंगे नीच ही। अब ऐसी स्थिति में कोई भी ग्रह नीच होता है तो उसका फल भी बुरा होता है, उसके फल को लेकर के चिंताएं बनती है कि अब ग्रह नीच हो गया तो बड़ी प्रॉब्लम देगा, काफ़ी बाधा पहुंचाएगा, पर ऐसा नहीं होगा। आपकी लॉटरी खुलेगी, आपके जीवन से एक बड़ा अंधकार मिटेगा, आपको खुशियां प्राप्त होंगी, आपकी योजनाएं सही रूप में क्रियान्वित होंगी। ऐसी गुड न्यूज़ यहां पर बनती हुई नजर आ रही है। अब इसका कारण क्या है ये अभी आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए, बुध तो नीच हो रहे हैं, होने दीजिए, कोई बात नहीं, पर बुध मीन राशि में जैसे ही नीच होंगे तो सेम उसी मीन राशि में अभी शुक्र उच्च के चल रहे हैं, तो नीच भंग राजयोग बन जाएगा। बहुत बढ़िया बात है। नीच भंग राजयोग का बड़ा जबरदस्त एडवांटेज मिलेगा। एक रुचक नाम, ये मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग ऑलरेडी शुक्र का चल रहा है, एक शनि का शश नाम का महापुरुष राजयोग चल रहा है, और तो और देखिए जो सूर्य हैं वो भी उच्च के हो जाएंगे चौदह तारीख को। इसका मतलब ये हुआ कि आपके लिए चार राशि वालों के जीवन में खुशियां लौटती हुई नजर आ रही हैं। अब वो कौन-कौन सी चार राशियां रहेंगी ये मैं भी आपको क्लियर करूंगा, तो इसलिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि तुरंत सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके और आप भी हमारी इन वीडियोस का लाभ भरपूर उठा पाएँ। तो सबसे पहले नंबर पर जो मैं बात करना चाहता हूं, जिस राशि को सबसे ज़्यादा एडवांटेज प्राप्त होगा वो है दोस्तों मिथुन। अब मिथुन क्यों? कारण ये है कि मिथुन राशि के लॉर्ड ही बुध हैं और बुध खुद नीच भंग राजयोग बना रहे हैं, वो भी कैरियर के घर में। अब कैरियर के घर में शुक्र उच्च के, कैरियर के घर में बुध का नीच भंग राजयोग, कैरियर के घर में सूर्य और राहु भी बैठे हैं। अब सूर्य जब यहां से निकल जाएंगे तो फिर बचेंगे बुध, शुक्र और राहु। इसका मतलब ये रहा कि सूर्य के निकल जाने के बाद यानी कि 14 तारीख के बाद से आपको बुध की, शुक्र की और राहु की युति का एडवांटेज मिलेगा और ये मिलेगा 25 तारीख तक, विशेष रूप से इस अप्रैल महीने में, यानी कि लगभग 11 दिन ऐसे रहेंगे जिसमें मान सम्मान, यश वैभव, सुख साधन, प्रॉपर्टी वाहन, जमीन जायदाद, राजनीति, व्यक्तित्व और तो और आपके कैरियर में प्रमोशन ट्रांसफर, ये सारी चीज़ें आपको बहुत शुभ रूप में प्राप्त होती हुई नजर आ रही हैं। ये मैं आपको पूर्ण रूप से आश्वस्त कर सकता हूं। यानी कि आपके लिए बुध का नीच होना अशुभ नहीं है, आपके लिए बुध का नीच होना शुभ साइन की ओर इशारा कर रहा है। तो मेरी बधाइयां आपके साथ हैं। आप 14 तारीख से लेकर और 25 अप्रैल के बीच में कोशिश करिए जो भी उलझे हुए फंसे हुए काम हैं उनको निकलवाने की। नेक्स्ट नंबर पर आती है कन्या राशि। आपको क्यों एडवांटेज मिल रहा है उसको समझिए ध्यान से। देखिए, मैरिज लाइफ के घर पर संकट है, ये मैं आपसे कह देता हूं, क्योंकि बुध नीच के होकर के मैरिज लाइफ के घर में है, बट शुक्र उच्च के हैं, तो नीच भंग राजयोग और एक मालव्य नाम के महापुरुष डबल राजयोग का एडवांटेज मिलेगा। यानी कि मैरिज लाइफ में कला है, पर जीवन साथी के माध्यम से ही आपका जो जीवन है वो चमकेगा। जीवन साथी के माध्यम से ही आपके जीवन को चार चांद लगेंगे, ऐसे योग कहते हैं। व्यापारिक पार्टनर से सहयोग मिलेगा। और 14 अप्रैल के बाद से तो परिस्थितियां और ज़्यादा आपके लिए फेवरेबल बनेंगी, ऐसा मैं आपको पूर्ण रूप से कह देना चाहता हूं। ये आपके लिए एक अच्छा योग है, आपके कैरियर के लिए एक अच्छा योग है, बट इसके प्रभाव 14 अप्रैल से और 25 अप्रैल के बिटवीन ज़्यादा अच्छे प्राप्त होते हुए नजर आ रहे हैं। इसलिए दोस्तों अब देरी मत करिए। अब ये पॉलिटिकल इस समय समय चल रहा है, माहौल बना हुआ है देश में राजनीति का, तो आप यहाँ पर अगर राजनीति से भी जुड़े हुए हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा निर्णायक योग मुझे यहाँ पर बनते हुए नजर आ रहे हैं। अब मैं आपसे बात करना चाहूँगा नेक्स्ट राशि, और राशि का नाम रहेगा धनु। धनु के लॉर्ड होते हैं देवगुरु बृहस्पति। अब गुरु महाराज तो इस समय फिफ्थ हाउस में है, अकस्मात धन लाभ देने वाले घर में है, नीति के घर में है, शास्त्र के घर में है, विद्वानता के घर में है, प्रेम संबंध के घर में है, और आपके वाणी के भी घर में है, आपके धन के भी घर में है। पर बुध ग्रह जब नीच के होंगे 9 अप्रैल को रात को 9:30 बजे, तो ये आपके सुख साधन के घर में नीच भंग राजयोग बनाएंगे और उच्च के शुक्र उनके साथ में रहेंगे। तो उच्च शुक्र का प्रभाव, नीच भंग राजयोग का प्रभाव, ऐसी स्थिति में ये कैरियर पर विशेष रूप से शुभ प्रभाव डालेंगे। अगर आपके जीवन में कैरियर पर कोई भी बाधा चल रही है तो उसमें आपको काफ़ी हद तक रिलीफ मिलेगा और 14 अप्रैल के बाद तो आपको मेजर रिलीफ कैरियर में मिलते हुए नजर आ रहे हैं। इसलिए कहा जा सकता है कि आपके लिए गोचरीय प्रभाव काफ़ी शुभ है, मेहनत आपकी चलेगी, मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि ज्योतिष में कई बार क्या होता है, कोई ग्रह विपरीत आता है बट वो विपरीत राजयोग बना लेता है। कई बार कोई ग्रह नीच होता है तो वो नीच भंग राजयोग बना लेता है, फिर वो बुरा करने की बजाय वो अच्छा करने लगता है और उसके रिजल्ट और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसलिए धनु राशि वालों, आपके लिए बहुत अच्छा समय है, आप खूब उन्नति करें, आगे बढ़ें, ऐसी शुभकामनाएं बधाइयाँ मैं आपको देना चाहता हूँ। और अब इसके बाद मैं नेक्स्ट नंबर पर जिस राशि के विषय में बात करना चाहूँगा उसका नाम रहेगा मीन। देखिए, मीन राशि वाले वैसे तो इस समय बड़े परेशान चल रहे हैं और इनकी परेशानी का जो कारण है वो मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि आपकी राशि में सूर्य बैठा है, आपकी राशि में राहु का भी ग्रहण लगा हुआ है, आपकी राशि के अंदर शुक्र और बुध भी बुध भी अब 9 तारीख को आ जाएंगे। तो सूर्य की, बुध की, राहु की, शुक्र की जो युति होती है ये इंसान के लिए मान सम्मान में अच्छी नहीं होती, स्त्री पक्ष से हानि उठानी पड़ जाती है, यानी कि आपसी रिलेशनशिप अच्छे नहीं रह पाते, ऐसा यहाँ पर ये फल जरूर मिलता है। बट क्योंकि बुध का नीचभंग राजयोग बनेगा, शुक्र ने खुद ऑलरेडी मालव्य राजयोग बनाया हुआ है, तो ये आपको आगे आने वाले दिनों में दिनांक 25 अप्रैल 2024 तक बुध और शुक्र मिलकर के आपको सुख साधन, प्रॉपर्टी, वाहन, ज़मीन जायदाद, आपको राजनीति का सुख, आपके व्यक्तित्व को बढ़ाना और आपके दाम्पत्य जीवन में कुछ थोड़ी सी सिचुएशन को बेटर करना, पर व्यापारिक पार्टनर से सहयोग मिलना, ऐसी स्थिति यहाँ पर बनेगी। अगर आप लव लाइफ में हैं, प्रेम संबंध, तो वो आपके खटास में जाते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, यानी कि इस घर पर कष्ट है, ज़्यादा अनुकूल फल नहीं मिलेगा, यहाँ पर बुरे प्रभाव ग्रहों के आते हुए नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों इन सभी तमाम बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब यहाँ पर सूर्य और राहु यानी कि दो विपरीत ग्रह एक दूसरे के साथ हैं, तो आप सूर्य का यहाँ पर जल मत चढ़ाइएगा अभी फिलहाल, तो राहु की पूजा करिए ताकि राहु के नकारात्मक प्रभाव शांत हो सके। 14 तारीख के बाद इसी अप्रैल महीने में आपको और अच्छा बल प्राप्त होगा। नमस्कार, धन्यवाद।